Hey guys, welcome back to TEAMS4WIN YouTube channel. इस वीडियो में हम प्रीव्यू करने वाले हैं इंडिया वर्सेस इंग्लैंड का पहला टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच जो खेला जाएगा नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में। पाँच मैचेस की ये सीरीज़ होने वाली है और आप ऐसा कुछ मान सकते हैं कि ये जो सीरीज़ है बहुत ही ज़्यादा क्रूशल है दोनों ही टीम्स के। आप अगर फेवर में देखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा क्रूशल है बिकॉज टॉप टू टीम्स हैं रैंकिंग वाइज अगर आप देखेंगे तो टॉप टू टीम्स हैं। इंग्लैंड टॉप वन पे है, टॉप टू पे इंडिया है और यहाँ दोनों ही टीम्स जो है वो प्रिपरेशन में लगी हुई है। किसके लिए? आने आने वाला साल जो अभी 2021 है वहाँ पे खेला जाने वाला है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। तो बहुत ही पास है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, उसके लिए प्रिपरेशन करनी है और इतना सफिशिएंट टाइम और जो है यहाँ पे स्क्वाड मैचेस बचे नहीं हैं दोनों टीम्स के पास कि वो ज़्यादा कुछ एक्सपेरिमेंट करे। सो अब जो बचा कुचा जो उनके पास प्लान है बस उसी को इस सीरीज़ में इम्प्लीमेंट करेंगे। और हाँ, सीरीज़ के लिए जो है दोनों ही कैप्टन्स का जो इंटरव्यू था वो मैंने चेकआउट किया, तो दोनों ही कैप्टन्स का कहना है कि जो अपोनेंट टीम है यानी इंग्लैंड का जो कैप्टन है उनका कहना है कि इंडिया फेवरेट होने वाली है वर्ल्ड कप में, और वहीं पे इंडिया के जो कैप्टन है विराट कोहली उनका कहना है कि इंग्लैंड फेवरेट जो है होने वाली है वर्ल्ड कप के लिए। तो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये सीरीज़ होने वाला है और एज अ फैंस हम एक्सपेक्ट करेंगे कि इंडिया इस सीरीज़ को आराम से विन करे, कंफर्टेबली विन करे, लेकिन कंपटीशन ज़रूर देखने को मिलेगा बिकॉज ये वेन्यू कुछ अनप्रेडिक्टेबल आपके लिए बन सकता है। क्यों, किस लिए, सब कुछ जो है मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा वीडियो में, तो ज़रूर जो है पूरा एंड तक वीडियो को देखना। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैच होने वाला है, तो ज़रूर ध्यान से इस वीडियो को देख लेना ताकि आगे आने वाले पांचों मैचेस में आपको जो है इसी वेन्यू पे जो है मैचेस होने वाले हैं, तो ज़्यादा कुछ आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप इस वीडियो को ढंग से पूरा देख लेते हैं, समझ लेते हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए, वेन्यू एकदम नया है, बिल्कुल नया है। हाँ, पुराने मैचेस 2015 यहाँ पे लास्ट मैच हुआ था, जो आईपीएल का मैच हुआ है 2015 में हुआ है, उसके बाद से यहाँ पे मैचेस हुए नहीं है बिकॉज रेनोवेशन चल रहा था, यानी जो ग्राउंड है पूरा का पूरा नया बनाया गया है, तो बिल्कुल ही नया वेन्यू बना है, नया पिच है, नया सरफेस, सब कुछ नया है। और बस यहाँ पे दो टेस्ट मैचेस जो खेले गए हैं रिसेंट में वही थे, और वहाँ पे आपको पता ही है स्पिनर्स ने हर तरफ से हल्ला बोला था और बिल्कुल कमर तोड़ के रख दी थी बैट्समैन की, और ख़ास करके इंग्लैंड के बैट्समैन तो यहाँ पे कुछ कर ही नहीं पाए थे, उन्होंने तो बस ऐसे हथियार डाल दिए और चले गए घर, तो ऐसा ही कुछ हुआ था। तो लेकिन वैसा पिच तो आपको देखने को नहीं मिलेगा बिकॉज ये पहला मैच है सीरीज़ का और यहाँ पे और चार मैचेस खेले जाने हैं सेम वेन्यू पे। तो स्ट्रिप्स भले ही अलग यूज़ करी जाए लेकिन प्रॉपर एक टी ट्वेंटी के लिए जो बैटिंग के लिए पिच चाहिए वो ज़रूर यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा क्यूरेटर्स द्वारा। तो मैं नहीं मानता कि उतना बड़ा अमाउंट में यहाँ पे आपको स्पिन देखने को मिलेगा। हाँ, काफ़ी हद तक स्पिन के लिए ठीक ठाक ये वेन्यू है, बिकॉज यहाँ पे जो सॉइल यूज़ करी जा रही है वो सॉइल जो है वो डर्टी सॉइल है, यानी वो जल्दी उखड़ जाती है। तो स्पिनर्स गेम में ज़रूर रहेंगे और दोनों ही टीम्स ने वही माइंड में रखते हुए अपना स्क्वाड बनाया हुआ है कि स्पिनर्स को गेम में रखना है। ओके, तो इसके बारे में भी आगे डिस्कस करेंगे हम, लेकिन स्टैट्स के नाम पे तो कुछ नहीं है, मैं पहले ही बता दे रहा हूँ। टू बी ऑनेस्ट कोई ज़्यादा स्टैट्स नहीं है अवेलेबल। 2015 का स्टैट है वो तो बिल्कुल नया ग्राउंड है, तो यहाँ पे वो स्टैट्स अप्लाई नहीं किया जाएगा। ओके, लेकिन as a matter of fact मैं आपको स्टैट्स भी बता देता हूँ। वेदर बिल्कुल क्लियर है, कोई ज़्यादा यहाँ पे बारिश के चांसेस नहीं है। हॉट सनी डे है, वो अभी तीस के आसपास का जो है यहाँ पे आपको टेम्परेचर देखने को मिलेगा। बैटिंग पिच होगी, ये मैं आपको प्रिडिक्ट कर रहा हूँ, ऐसा एग्जैक्टली तो नहीं है, तो हम वेट करेंगे जो पिच होगा उसका नेचुरल जो पहला लुक होगा उसको देखने के लिए हम जो वेट करेंगे, उसके बाद ही कुछ अपना कॉल बना सकते हैं हम। जो 2015 लास्ट मैचेस खेले गए थे टी ट्वेंटी यानी जो आईपीएल के मैचेस है, वहाँ पे 12 मैचेस खेले गए थे इस वेन्यू पे। 2015 से पहले के स्टैट्स हैं, 2015 16 से पहले के आप कह सकते हैं स्टैट्स हैं। 12 मैचेस खेले गए जिसमें से 6 बार बैटिंग फर्स्ट और यहाँ पे बैटिंग सेकंड 5 बार। तो यहाँ पे बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं था दोनों यहाँ पे साइड्स को अगर आप देखेंगे तो एक न्यूट्रल वेन्यू आप जो है पे प्रिडिक्ट कर सकते हैं। और रिनोवेशन के बाद भी आप यही प्रिडिक्ट करो कि एक न्यूट्रल वेन्यू होने वाला है। स्पिन थोड़ा बहुत ज़रूर देखने को मिलेगा, जो टेस्ट में हुआ उसके हिसाब से मेरे को लगता है कि थोड़ा तो स्पिन ज़रूर होगा, बिकॉज सॉइल जो है वो थोड़ा डर्टी सॉइल है, यानी जो है वो उखड़ जाता है जल्दी से। प्लेयर्स इस वेन्यू पे तो 2015 से पहले जो मैचेस हुए थे उनमें अगर हम काउंट करके देखें तो यहाँ पे जो रोहित शर्मा ने आठ इनिंग बैटिंग की है, एक सौ तिहत्तर रन इन्होंने बनाए हुए हैं, और वहीं पे विराट कोहली ने दो इनिंग बैटिंग की है, नवासी रन इन्होंने बनाए हैं। और वहीं बॉलिंग से अगर देखेंगे तो भुवनेश्वर कुमार हैं जिन्होंने दो इनिंग में पाँच विकेट्स निकाले हैं, और यूजी चहल ने दो इनिंग में तीन विकेट। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे स्टैट्स प्लेयर्स के भी अवेलेबल नहीं है। और पिच के लिए हमको पहला और दूसरा मैच, देखिए मैं बता रहा हूँ, दो मैचेस तो एटलीस्ट हमें देखने होंगे ताकि हमें कुछ अंदाज़ा मिले वेन्यू कैसे बिहेव कर रहा है और क्या ड्यू आता है, ये भी देखना होगा। हाँ, डे में तो यहाँ पे थोड़ा बहुत सनी डे है, लेकिन शाम होते होते में भी ड्यू आ जाए तो ये सब कुछ देखना होगा। तो दो मैचेस एटलीस्ट हमें रुकना चाहिए इससे पहले कि हम अपना ओपिनियन बनाएं पिच के रिगार्डिंग कोई भी। सो, आगे बढ़ते हैं, हम टीम न्यूज़ और मैच प्रीव्यू के बारे में बात करेंगे इस वाले सेगमेंट में। तो आगे बढ़ते हुए हम सीधा चलते हैं टीम इंडिया की तरफ। तो इंडिया की तरफ से क्या न्यूज़ निकल के आ रही है <clears throat> ओवरऑल स्क्वाड में, तो पहले तो देखिए यहाँ पे जो अवेलेबिलिटीज़ हैं उनके बारे में बता देता हूँ। शिखर धवन अवेलेबल हैं, भुवनेश्वर कुमार अवेलेबल है, युजवेंद्र चहल अवेलेबल हैं और के एल राहुल ए भी अवेलेबल हैं। तो इनमें से प्रॉबल मेरे को लगता है के एल राहुल स्टार्ट करेंगे, भुवनेश्वर कुमार स्टार्ट करेंगे, यूजी चहल स्टार्ट करेंगे।
शिखर धवन को अभी थोड़ा वेट करना होगा। जैसे विराट कोहली ने क्लियर कर दिया है कि वो केएल राहुल और रोहित शर्मा के साथ जो है ओपन करने वाले हैं, तो मेरे हिसाब से यहाँ पे कहीं पे भी स्लॉट नज़र नहीं आ रहा कि शिखर धवन को प्लेस किया जाए। तो मेरे हिसाब से वो वेट करेंगे अनटिल एंड अनलेस कि कोई इंजर्ड हो जाए या जो है यहाँ पे आ, कोई फॉर्म आउट ऑफ फॉर्म चले तो मे बी दो या तीन मैचेस के बाद चेंज हो सकता है, तो पॉसिबल ये है। तो अभी इंडिया तो बिल्कुल स्टिक विथ देयर बेसिक इलेवन जो हो सकती है पॉसिबली नज़र आएगी, नीचे मैं बता देता हूँ वही इलेवन के साथ वो जा सकती है। ओके, अभी जो अनअवेलेबिलिटी है वो है वरुण चक्रवर्ती, जिन्होंने फिटनेस टेस्ट पास नहीं किया तो वो अवेलेबल नहीं रहेंगे। स्क्वाड में इंक्लूड करे गए थे लेकिन अभी वो अवेलेबल नहीं है। और उन्हीं के साथ साथ राहुल तेवतिया भी अवेलेबल नहीं है, ऐसा नज़र आ रहा है। डाउटफुल हैं दोनों ही, बिकॉज फिटनेस टेस्ट या कोई और रीजंस हैं, शायद वो रिस्ट्रिक्शन है या I don't know क्या रीजंस हैं, लेकिन ये दोनों डाउटफुल हैं। और वहीं पे देखा जाए तो टी नटराजन जो कि अभी एज ऑफ now वो मे बी बेंगलुरु में हैं, तो वो अवेलेबल नहीं रहेंगे एटलीस्ट पहला मैच के लिए। ओके, सो पहला मैच के लिए तो वो अवेलेबल नहीं रहेंगे, उसके बाद वो मे बी हो सकता है वो स्क्वाड ज्वाइन कर ले। तो ये कुछ जो है टीम न्यूज़ निकल के आ रही है इंडियन स्क्वाड की तरफ से। की प्लेयर्स की बात कर लेते हैं तो रोहित शर्मा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। जो इनका फॉर्म नजर आया टेस्ट में उसको देख के लग रहा है कि वो अगर ये वही फॉर्म अगर कंटिन्यू करते हैं अगर टी ट्वेंटी में तो बिल्कुल इंडिया जो है वो पाँच नील से जीतने वाली है, ऐसा ही नज़र आ रहा है। बिकॉज ओपनर ने हमेशा अच्छा किया है, आपको नीचे हेड टू हेड में पता चलेगा जब इंग्लैंड के अगेंस्ट खेले हैं तो ओपनर्स हमेशा अच्छा करते हैं। और ख़ास करके विराट कोहली, देखिए फॉर्म तो खास नहीं था टी टेस्ट सीरीज़ में, लेकिन मुझे लगता है कि अभी टी ट्वेंटी फॉर्मेट है और जो लास्ट इनका टी ट्वेंटी इनिंग था वो काफ़ी बढ़िया रहा ऑस्ट्रेलिया में, तो मेरे को लगता है कि बिल्कुल ये जो है यहाँ पे इस मैच में अच्छा कर सकते हैं, पॉसिबल है। और आपको पता ही है विराट कोहली हमेशा से एक दिग्गज खिलाड़ी हैं, तो बिल्कुल अच्छा करने के चांसेस रखते हैं। ऋषभ पंत भाई, इनका टेस्ट में तो तगड़ा फॉर्म था, ऑस्ट्रेलिया से लेके अभी तक इतना मस्त करते हुए आ रहे हैं टेस्ट फॉर्मेट में, तो I guess कि यहाँ पे अगर लिमिटेड ओवर्स में भी अगर इनको जगह तो मिलेगी वो तो पक्का है। जैसे यहाँ पे विराट ने थोड़ा बहुत हिंट दिया था कि हमें ऋषभ को ट्राई देना चाहिए एक दो मैचेस में, तो बिल्कुल मेरे को लगता है कि जगह तो बन जाएगी। लेकिन अभी फॉर्म मेरे हिसाब से लगता है जितना अच्छा चल रहा है इनका, उस हिसाब से लिमिटेड ओवर फॉर्मेट में भी बहुत अच्छा करके देख सकते हैं, खास करके टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। पॉसिबल इलेवन विद बैटिंग ऑर्डर की बात करता हूं तो केएल राहुल ओपन करेंगे अलॉन्ग साइड रोहित शर्मा, तो ये दो ओपनर हो सकते हैं इंडिया की तरफ से पहला मैच में देखने को मिलेंगे। विराट कोहली और उसके बाद श्रेयस अय्यर या सूर्य कुमार यादव में से कोई एक खेल सकता है। दोनों ही तगड़े फॉर्म में थे और दोनों ही एक ही टीम से खेलते थे और आपने देखा विजय हजारे ट्रॉफी में बहुत बढ़िया करते हुए आ रहे हैं महाराष्ट्र के लिए। तो भाई ये बिल्कुल दोनों में से कोई एक खेल सकता है, दोनों तो नहीं खेलेंगे, दोनों में से कोई एक खेलेगा, लेकिन मिडिल ओवर में, मिडिल ऑर्डर में ये काफ़ी दोनों ही अच्छे प्लेयर्स हैं। तो देखना होगा अनकैप प्लेयर के साथ जाती है टीम या एक जो है जो ऑलरेडी खेल चुके हैं श्रेयस अय्यर उनके साथ जाती है। ओके, अभी उसके बाद आएंगे ऋषभ पंत जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में नज़र आ रहे हैं। देन हार्दिक पांड्या फिट हैं, फाइन है, बॉलिंग नहीं कराएंगे इतना क्लियर है।
अभी देखना होगा धीरे धीरे मैं भी बॉलिंग करा ले एक दो ओवर, लेकिन अभी मेरे को सर्टनली नहीं लगता कि वो जो यहाँ पे फुली फिट हैं और बॉलिंग कराएंगे इस मैच में, मेरे हिसाब से तो नहीं लग रहा। देन वॉशिंगटन सुंदर आ सकते हैं प्लेइंग इलेवन में, ओके ये खेल सकते हैं बिकॉज पावर प्ले में बॉलिंग कराने की इनकी ज़रूरत है, तो ज़रूर पावर प्ले में डालेंगे ओवर सेकेंड से। और उसके बाद शार्दुल ठाकुर और नवदीप सैनी में से कोई एक खेलेगा मुझे ऐसा लगता है, तो दोनों में से कोई एक जो डेथ ओवर में टीम चूज़ करेगी उसके साथ जाएगी। और भुवनेश्वर कुमार एक्सपीरियंस हैं और जो बुमराह नहीं है तो उनकी जगह ये लीड करने वाले हैं टीम को पेस अटैक में, तो ज़रूर जो ये होंगे। और उसके साथ साथ दीपक चहर ये इनके जो है प्रीमियम पेसर में से होने वाले हैं जो डेथ में बॉलिंग कराएंगे। और साथ साथ युजवेंद्र चहल जो लेग स्पिनर हैं ये खेलेंगे। मेरे हिसाब से ये इलेवन निकल के आ सकते हैं इंडिया की तरफ से। इंग्लैंड की तरफ से टीम न्यूज़ देखो, फुली फिट स्क्वाड है। जोफ्रा आर्चर भी वापस आ चुके हैं इंजरी के बाद, टेस्ट उन्होंने मिस किया, उसके बाद जो है यहाँ पे वो भी अभी आ चुके हैं। तो मेरे हिसाब से पूरा इनके पास एक जो है अच्छा कोर है, उनमें से ही इनको सेलेक्ट करना है। नीचे हम डिस्कस करेंगे क्या कुछ पॉसिबिलिटीज़ निकल के आएंगी। की प्लेयर्स की बात करता हूँ तो जेसन रॉय रहेंगे, आ, बहुत ही अच्छे फॉर्म में थे बिग बैश में जब भी इन्होंने पर्थ स्कॉचर्स के लिए ओपन किया अलॉन्ग साइड कॉलिन मुनरो, काफ़ी अच्छे फॉर्म में थे। ऐसा तो नहीं कि वहाँ पे बिल्कुल बहुत बड़ा इनिंग कहीं पे खेल के आ रहे हैं, नहीं, यहाँ ठीक ठाक फॉर्म में थे, तीस चालीस पैंतालीस पचास की इनिंग्स इन्होंने खेली हुई हैं, तो अच्छे फॉर्म में है, एक डिसेंट फॉर्म में थे। वहीं पे डेविड मलान ए भी ओपन करते थे और इन्होंने मे बी यहाँ पे I guess so Hobart Hurricanes के लिए कुछ मैचेस खेले, वहाँ पे कुछ खास नहीं किया, तो मेरे हिसाब से फॉर्म तो उतना सही नहीं रहा इनके, आ, लेकिन टी ट्वेंटी के नंबर वन बैट्समैन है तो ज़रूर ये भी इम्पैक्ट डालेंगे इस मैच में। और उसके बाद ऑइन मॉर्गन, ये भाई ये अलग ही लेवल का बंदा है, इनके बारे में मेरे को कुछ ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं। मिडल ऑर्डर मिडल ऑर्डर में खेलते हैं, लेकिन अकॉर्डिंग टू सिचुएशन और जो कंडीशंस होते हैं उनको जल्दी से जल्दी ये अडॉप्ट करते हैं और उसी के हिसाब से ये निखर के आते हैं प्लेयर। बहुत ही बढ़िया एक्सपीरियंस इनके पास है। Possible eleven with batting order की बात करता हूं तो जेसन रॉय ओपन करेंगे अलॉन्ग साइड जॉस बटलर, ये इनका ओपनिंग पेयर है टी ट्वेंटी के लिए, ओके। तो ये दो ओपन करेंगे। उसके बाद डेविड मलान आएंगे वन डाउन पे, जैसे साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट इनका सीरीज गया था उसी हिसाब से मैं बैटिंग ऑर्डर बनाया हुआ हूँ। और उसके बाद जॉनी बेयरस्टो आएंगे, देन उसके बाद यहाँ पे बेन स्टोक्स हैं, ऑइन मॉर्गन, तो ये इनका जो है बैटिंग कोर रहेगा। और उसके बाद सैम करन है, बिकॉज ये left arm medium pace option देते हैं और साथ ही साथ हिटिंग भी कर सकते हैं, तो ये है। अभी टॉम करन और मोइन अली में से कोई एक खेलेगा, मेरे हिसाब से मोइन अली के ज़्यादा चांसेस लगते हैं, जैसा पिच बिहेव किया था टेस्ट में उस हिसाब से लगता है कि यहाँ पे एक स्पिनर एक्स्ट्रा खिलाना चाहेंगी आदिल रशीद के साथ टीम, तो मोइन अली वो ऑप्शन बन सकते हैं जो कि बैटिंग में भी अच्छे खासे हिटिंग लगा के दे सकते हैं अगर बैटिंग का चांस मिले तो। इसीलिए मेरे को लगता है कि मोइन अली खेलेंगे इस प्लेस में। और उसके बाद क्रिस जॉर्डन और मार्क वुड और जोफ्रा आर्चर, इन दोनों में से कोई एक खेलेगा। मेरे हिसाब से जोफ्रा आर्चर मेरे हिसाब से 99% श्योर हूँ कि खेलेंगे। और जॉर्डन तो खेलेंगे ही, ये डेथ में इनके प्रीमियम बॉलर रहे हैं बहुत साल से, तो ये मेरे हिसाब से ये खेलेंगे। तो ये दो पेसर इनके हो गए और आदिल रशीद ये इनके स्पिनर होने वाले हैं। तो ये कुछ कोर निकल के आ सकती है यहाँ पे पहला मैच के लिए इंग्लैंड की तरफ से। ओके, अभी बात कर लेते हैं हेड टू हेड में क्या हुआ। चौदह मैचेस खेले गए और फिफ्टी फिफ्टी परसेंट मैचेस दोनों टीम्स ने विन किए हैं, लेकिन स्प्लिट आपको करना ही पड़ेगा कहीं ना कहीं, तो आपको पता चलना चाहिए यहाँ पे दोनों साइड में अगर आप कंपेयर करेंगे तो चेज बहुत अच्छा करती है इंग्लैंड, लेकिन स्पेशली जब इंडिया ने यहाँ पे लास्ट पाँच मैचेस खेले हैं इंग्लैंड के अगेंस्ट, वहाँ पे दो मैचेस तो उन्होंने डिफेंड करते हुए ही विन किए हैं। तो इन्होंने ओवरऑल तो रिकॉर्ड अच्छा मेंटेन किया है चेजिंग में, लेकिन खास करके लास्ट पाँच मैचेस में थोड़ा वीकनेस देखने को मिला है उनके बैटिंग में, खास करके ओपनर्स उतना बढ़िया नहीं कर पाए हैं। इन टर्म्स ऑफ आप अगर देखेंगे तो लास्ट पाँच मैचेस में जेसन रॉय और जॉस बटलर में से कोई बेयरली चालीस पैंतालीस का जो है स्कोर क्रॉस कर पाया है एक बार, तो ओपनर्स उतना बढ़िया नहीं करते। और वहीं पे आप कंपेयर करेंगे इंडिया की स्क्वाड की तरफ से तो आपको ओपनर्स का परफॉर्मेंस नीचे देखो आप पाँचों मैचेस में आप अगर देखेंगे तो मे बी तीन या चार बार आपको एक ओपनर तो एटलीस्ट पचास प्लस की इनिंग खेल रहा है और दो बार तो हंड्रेड लगा चुके हैं ओपनर्स। तो जब भी किया है ओपन, चाहे वो धवन हो, चाहे वो रोहित शर्मा हो, चाहे वो के एल राहुल हो, सबने बढ़िया किया है। और साथ ही साथ विराट कोहली के भी अच्छे खासे रन्स हैं, ऐसा नहीं कि उन्होंने रन्स नहीं बनाए हैं, रन्स उन्होंने भी बनाए हैं। तो ये कुल मिला के यहाँ पे टॉप ऑर्डर चलता है आ, इंडिया का और मिडिल ऑर्डर चलता है इंग्लैंड का। यही कुछ अभी तक देखने को मिला है। लेकिन जो रिसेंट मैच है वहाँ पे बटलर और रॉय दोनों ने ही परफॉर्मेंस किया है पहला बैटिंग करते हुए। ओके, पहला बैटिंग किया है, परफॉर्मेंस किया है और उसके बाद जॉर्डन का विकेट है एक, लेकिन महँगे रहे थे उस मैच में। और वहीं पे देखिए रोहित शर्मा ओपन करते हुए हंड्रेड लगा रहे हैं चेज करते हुए, और साथ साथ में विराट कोहली के रन्स हैं और हार्दिक पांड्या फिनिश अच्छा किया है, इन्होंने चौदह बॉल में तैंतीस बनाए हैं। ओके, तो एक छोटा सा कैमियो लेकिन बहुत अच्छा किया और बॉलिंग से भी इन्होंने जो है यहाँ पे निकाल के दिए हैं विकेट चार। और सेकंड रिसेंट मैच देखिए, ये भी लास्ट सीरीज जो है वो इंडिया ने दो एक से विन किया है। ओके, तो ये आपको ध्यान में रखना है कि लास्ट सीरीज इंडिया ने विन किया है और वो भी टूर मैच में विन किया है, यानी इंग्लैंड में विन किया था वो सीरीज, और दो हज़ार अठारह की वो सीरीज है। और वहीं पे देखिए जो सेकंड रिसेंट मैच है वहाँ पे परफॉर्मेंस में विराट कोहली वन डाउन से आते हुए इन्होंने परफॉर्मेंस दिया है और उसके बाद भुवी का एक विकेट है, हार्दिक पांड्या का एक विकेट है, यूजी चहल का एक विकेट है। इंग्लैंड की तरफ से ओपनर्स नहीं चले और उसके बाद मिडिल ऑर्डर में बेयरस्टो के रन बने हैं। ओके, तो कुछ ये है आदिल रशीद का एक विकेट। थर्ड रिसेंट मैच, हम लास्ट सीरीज की ही बात करेंगे, बाकी के दो मैचेस आप देख सकते हैं खुद के इंडिया के मैचेस हैं वो, तो वो भी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और यहाँ पे देखिए ओपनर चले हैं बटलर और रॉय दोनों चले, मिडिल ऑर्डर बिल्कुल नहीं चला इस बार।
पहला बैटिंग जब भी किया इंग्लैंड ने तो यहाँ पे ठीक ठाक किया ओपनर्स ने, लेकिन जब सेकंड बैटिंग किया है तो उतना बढ़िया नहीं किया। तो ये बस मेरे को देखने को मिला है। लास्ट के पांच मैचेस में ऑब्जर्वेशन बता रहा हूँ मैं ये। तो आउट ऑफ the box कुछ निकल के आ सकता है इस मैच में, लेकिन अभी इंडिया के मैचेस देखिए चेस करते हुए यहाँ पे अगेन के राहुल ओपन करते हुए इनका हंड्रेड है, तो कभी ना कभी यहाँ पे ओपनर्स ने अच्छा किया है इंग्लैंड सॉरी इंडिया के, और इंग्लैंड की तरफ से उतना कुछ खास नहीं है। बैटिंग फर्स्ट करते हुए हाँ ठीक ठाक पर परफॉर्मेंस आप कह सकते हैं। जो फोर्थ रिसेंट मैच है वहाँ पे इंडिया ने 202 बनाया, ये बड़ा टोटल है, लास्ट पांच मैचेस में सबसे बड़ा टोटल यही है, इसके बाद तो कोई बड़ा टोटल बना ही नहीं है। और 127 पे ऑल आउट किया है इंग्लैंड को। परफॉर्मेंस में युजवेंद्र चहल छः विकेट, इनका एक हाईलाइटेड परफॉर्मेंस था, मे बी करियर का ये सेकंड बेस्ट या बेस्ट परफॉर्मेंस है टी ट्वेंटी के लिए इनका, तो बढ़िया परफॉर्मेंस था ये मैच में। और राहुल के रन्स हैं, उसके अलावा तो बैटिंग से कुछ करंट स्क्वाड से तो रन्स नहीं है, ओके, तो ये है। और जेसन रॉय का ओपनिंग करते हुए और ऑइन मॉर्गन देखिए यहाँ पे मिडिल ऑर्डर से परफॉर्मेंस आ रहा है, तो ये है। जॉर्डन के विकेट है और स्टोक्स के विकेट एक आपको मिलेगा। अभी नीचे चलते हैं तो यहाँ पे देखिए फिफ्थ रिसेंट मैच में विदर्भा का जो यहाँ पे नागपुर का वेन्यू है, जहाँ पे इंडिया ने 144 बनाया आठ विकेट के नुकसान पे, और यहाँ पे के राहुल मिडिल ऑर्डर में खेल रहे हैं। थोड़ा ध्यान देना, ये ओपन नहीं कर रहे हैं, मिडिल ऑर्डर में खेल रहे हैं फोर नंबर पे में भी। तो यहाँ पे इनके रन आए सेवेंटी वन, और वहीं पे इंग्लैंड ने चेस किया तो इनके ओपनर्स बिल्कुल नहीं चले। मिडिल ऑर्डर में अगेन देखिए बेन स्टोक्स और बटलर के कुछ परफॉर्मेंस हैं, उसके अलावा तो कुछ है ही नहीं यहाँ पे बताने लायक। जॉर्डन के तीन विकेट हैं और उसके बाद मोइन अली का एक विकेट, आदिल रशीद का एक विकेट, तो ये कुछ आपको देखने को मिला। हेड टू हेड में लीडर्स की बात करता हूं तो बैटिंग सेक्शन से विराट कोहली हैं जिन्होंने 12 इनिंग में 346 रन बनाए हैं। ऑइन मॉर्गन ने यहाँ पे 11 इनिंग में 314 बनाए हैं। के राहुल ने 6 इनिंग में 227 बनाए हैं और रोहित शर्मा ने 7 इनिंग में 226 और जॉस बटलर ने 9 इनिंग में 201 बनाए हैं और जेसन रॉय ने 7 इनिंग में एक सौ इक्यासी। तो ये सारे ही बैट्समैन जितने भी यहाँ पे मेंशन है सारे ही इंपॉर्टेंट हैं और ऑन ए डे अगर इनका सही फॉर्म रहता है और अच्छे निक में होते हैं तो बिल्कुल ये आपके मैच विनिंग परफॉर्मेंस दे के जा सकते हैं। तो दो सबसे बड़ी हैवी वेट टीम्स हैं, तो इनमें से आपको कोई भी प्लेयर उठा लो आप आंख बंद करके प्लेइंग इलेवन में जो भी पार्ट करें वो आपके लिए मैच विनर साबित हो सकता है। ओके, बॉलिंग से देखेंगे यूजी चहल ने छः इनिंग में नौ विकेट्स निकाले हैं और हार्दिक पांड्या ने पाँच इनिंग में छः विकेट्स निकाले हैं। बॉलिंग इस मैच में नहीं कराएंगे मेरे हिसाब से लगता है, मैं श्योर हूँ 99% ये बॉलिंग नहीं कराएंगे बिकॉज इनका फिटनेस उतना अभी फाइन नहीं है ये कि बिल्कुल बॉलिंग के लिए रेडी हैं मेरे को लगता है। क्रिस जॉर्डन छः इनिंग में छः विकेट हैं, उसके बाद मोइन अली के यहाँ पे पाँच इनिंग में चार विकेट्स हैं। तो कुल मिला के ये थे। शॉर्ट लिस्ट में नहीं कर रहा हूँ बिकॉज यहाँ पे सारे ही प्लेयर्स इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए जितने भी यहाँ पे मेंशन थे। ओके, प्लेयर मैचअप्स या बैटल की बात करता हूं तो आपके सामने है, मैं यहाँ पे बहुत कुछ ज़्यादा नहीं बताऊंगा। हार्दिक पांड्या जब भी बॉलिंग कराया है इन्होंने ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है, लेकिन अभी मैं इस मैच के लिए इनको रेकमेंड नहीं करूंगा कि आप इनको पिक करो, बिकॉज थोड़ा नीचे बैटिंग करते हैं और बैटिंग वहां तक आना मेरे हिसाब से मुश्किल लग रहा है। और अगर बॉलिंग कराएंगे तो मुश्किल से दो ओवर बॉलिंग करा सकते हैं, तो उतना बढ़िया चॉइस तो मेरे लिए इस मैच में ये नहीं नज़र आ रहे। अनटिल अनलेस कि आप अगर टॉप ऑर्डर ड्रॉप कर रहे हो उस सिनेरियो में बिल्कुल पिक करो। टॉप थ्री में से अगर दो ड्रॉप कर रहे हो तो आपके टीम में हार्दिक पांड्या होने चाहिए। ओके, तो ये कुछ है। ग्रैंड लीग के लिए अलग हट के ट्राई करना होता है तो आपके टीम में हो सकते हैं। उसके अलावा तो मेरे हिसाब से विराट कोहली के अगेंस्ट क्रिस जॉर्डन का परफॉर्मेंस है और के राहुल के अगेंस्ट भी क्रिस जॉर्डन का परफॉर्मेंस है, तो ये दोनों के अगेंस्ट इनका रिकॉर्ड अच्छा है, तो ये पिक मेरे लिए अच्छे नज़र आ रहे हैं। तो स्मॉल लीग के लिए कैप्टन या वाइस कैप्टनसी की बात करता हूँ तो सेफ चॉइस जाना चाहते हो रोहित शर्मा, के राहुल और विराट कोहली और बेन स्टोक्स, ये चार ऑप्शंस हैं जिनके साथ आप बिल्कुल बिना हेजिटेशन के जा, साथ जा सकते हैं। और अगर थोड़ा रिस्क ऐड करना है अपनी टीम में तो ऑइन मॉर्गन और डेविड मलान और यूजी चहल, ये तीन ऑप्शंस हैं। यूजी चहल थोड़ा अलग हटके हो जाएंगे तो आप बिल्कुल थोड़ा मिनी जीएल टाइप वाली लीग्स में ट्राई करना। और वहीं पे मॉर्गन और मलान ये दो ऑप्शंस हैं जो स्मॉल लीग और केपेबली आप यहाँ पे मीडियम साइज़ की लीग्स में भी ट्राई कर सकते हैं। और वहीं पे ग्रैंड लीग्स की बात करता हूँ तो अलग हटके अगर कुछ पंट्स आपको ऐड करना है तो क्रिस जॉर्डन है और भुवनेश्वर कुमार हैं और ऋषभ पंत हैं, और उसके साथ साथ यहाँ पे अगर आदिल रशीद आप अगर अपनी टीम में ऐड करना चाहें तो एक अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं। अगर मोइन अली खेलते हैं तो वो रशीद या मोइन अली में से कोई एक ऐड करो, और ऋषभ पंत, भुवी और जॉर्डन, ये पिक्स तो मेरे लिए रहेंगे ही ग्रैंड लीग्स के पंट्स में। ओके, तो ये था स्टैटिस्टिकल बेस्ड प्रीव्यू, जितना लॉजिकल वे में हो सका मैंने आपको एक्सप्लेन किया। अगर आपको वीडियो सही लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, वीडियो को ज़रूर लाइक कर दो, चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब ज़रूर कर लो, और साथ ही साथ टेलीग्राम पे ज़रूर फॉलो करना, वहाँ फॉलो करना मस्ट है। डिस्क्रिप्शन में और पहला कमेंट में मैंने लिंक पिन कर दिया है, वहाँ से आप ज़रूर जो है ज्वाइन कर सकते हैं। सो टीम एक्सप्लेन करने में ज़्यादा टाइम बर्बाद नहीं करूंगा बिकॉज ऑलरेडी मैंने सारे एस्पेक्ट्स कवर कर लिए हैं, आपको ग्यारह प्लेयर चुनने में दिक्कत नहीं आएगी। बस आपको थोड़ा जो टॉप ऑर्डर है और middle order, sort of a middle order आप कह सकते हैं इंडिया का, ये आपको फेवरेट रखना है। और उसके साथ साथ कुछ गिने चुने आपको बैट्समैन रखने हैं और जो कि इंग्लैंड की तरफ से है। और हो सका तो एक बॉलर आप एक्स्ट्रा ऐड करना चाहो तो एक बैट्समैन ड्रॉप कर लो, जो कि हो सकता है आप ड्रॉप करो तो यहाँ पे आप ट्राई कर सकते हो, जो कि खेले अगर जोफ्रा आर्चर तो उनको, या मार्क वुड खेले तो मार्क वुड में से, या सैम करन अच्छा ऑप्शन बन सकते हैं। वरना अगर आप स्पिनर ट्राई करना चाहो तो आदिल रशीद में भी मैं सजेस्ट करूँ, तो ये कुछ प्लेयर्स हैं आप ट्राई कर सकते हो। कैप्टन कैप्टन मैंने यहाँ पे रोहित शर्मा रखा, बिल्कुल सेफ गया हूँ। वाइस कैप्टन पॉसिबली अगर चेज करे टीम इंडिया तो उस समय मैं राहुल को भी बना लूँ, बिकॉज दोनों ओपनर को मैं बना सकता हूँ, कोई एक तो चलेगा मेरे को लगता है अगर चेज करे टीम इंडिया तो। वरना यहाँ पे विराट कोहली सेफ ऑप्शन नज़र आ रहे हैं, सेफेस्ट ऑप्शन नज़र आ रहे हैं वैसे तो। और अगर थोड़ा रिस्क अगर अपनी टीम में ऐड करना है तो हो सकता है मॉर्गन या मलान में से कोई एक बना लो, बिकॉज टी ट्वेंटी के सबसे बेस्ट बैट्समैन है Malan as of now ranking के हिसाब से, तो मलान को बना सकते हो एज अ वाइस कैप्टन, या स्टोक्स, मैं जैसे कहा सजेस्ट भी किया हूँ तो स्टोक्स भी बना सकते हो, बिकॉज बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे तो अच्छा ऑप्शन है। तो बस ये है, बाकी जो चेंजेस होंगे या मेरे हिसाब से मेरी जो टीम होगी स्मॉल लीग की फाइनल टीम, वो आपको मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, और पहला कमेंट मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ से आप जरूर ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आए, इन्फॉर्मेटिव लगा, लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। बस इतना ही था अपडेट इस वीडियो में, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Love you three thousand.